नमस्कात दोस्तों मैं आपके साथ सुधिर कुमार मैं एक वीदी विद्याति का चात्र हूँ जब मैं संभिधान पढ़ा और देखा तो महिलाओं को ऐसे कई अधिकार दिये गए हैं जो महिलाओं उस अधिकार से कई भी कहीं वन्चित हो जाती हैं या उन्हें मालूम ही नहीं पढ़ता या कई ऐसे बाधायें प्रताय रहती हैं कि वे अपने अधिकार को नजर अंदाज कर देती हैं अगर यह वीडियो हमारे भारत देश की मा बहन बेटिया मा अन जैसे दोस्त देख वस सुन रहे हैं तो आप इस अधिकार वक कानून को अपनाएं जिससे महिलाएं आगे बढ़ें और अपने उचाईओं को तक पहुँचें और दूसरों के साथ या वीडियो जरूर से करिएगा और अपने बातों को अपने अधिकारों को जरूर से करिएगा आप सबसे एक ही रिक्वेस्ट है कि जो लोग इस चैनल पर नए है बस सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें जिसे हमारी वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचें साथ में एक लाइक और एक सेयर जरू करें तो चले हम देखते हैं महिलाओं के सम्मिधानी का दिकार जो हमारे भारती सम्मिधान में दिया गया है और उन समान कानूनों को देखते हैं जो महिलाओं को सरनचर देती हैं प्रोटेक्ट करती है और महिलाओं को उचाईते पहुचाती है भारतिय समिधान कानुच्छित 14 आर्टिकल 14 एकुलिटी विफो ला विदि के समझ समता राज भारत के राजचेतर में किसी विव्यक्ति को विदि के समझ समता से या विदियों के समान सनचन से वनचित नहीं करेगा अर्थाद भारत के किसी विव्यक्त महिला हो, पुरोष हो या कोई विव्यक्ति हो उसे विधियों के समान सरन अच्छन से वंचित नहीं करेगा अर्टिकल 15 अनुच्छेद 15 धर्म मोलवन्स जात लेंग या जन्म अस्थान के अधार पर विवेद का प्रतिसेद अर्थाद कोई भी किसी नागरी के विर्यद केवल धर्म मोलवन्स जात लेंग जन्म अस्थान या इनसे किसी के अधार पर कोई विवेद नहीं करेगा अर्थाद या महिला हो या पुरूश हो तो उसमें कोई भीद नहीं करेंगे सब कोई शमान अधिकार मिला है या महिला हो या पुरूश हो तो महिलाओं को भी इसमें सनचर दिया गया है उन्हें शमान रूप से देखा जाएगा इसी में है Article 15, Clause 3 Nothing in this article cell prevent the state from making any special provision for women and children इस अनुशेत की कोई बात राज को इस्तिरियों और बालकों के लिए कोई विसे सुबंद करने से निवारित नहीं करेगी अर्थात इस्तिरियों और बालकों के लिए राज उन्हें अलग से भी प्रावधान बना सकता है महिलाओं के लिए अगर कोई भी समस्या आ रही है तो सरकार राज महिलाओं के लिए अलग से उपबंद कर सकती है भारती समिधान कानुशेत 16, Article 16 Equality of opportunity in matters of public employment लोग नियोजन की विसे में आउसर की समता अथाद शब को लोग नियोजन के आउसर में समानता दी गई है महिला या पुरुष को विभेद नहीं किया जाएगा किसी भी लिंक के अधार पर विभेद नहीं किया जाएगा जहां पुरुष को लोग नियोजन में आउसर मिल रहे उतना ही महिलाओं को भी मिलेगा सिट यही लोग नियोजन के आउसर की समता है आइटिकल 19 प्रोटेक्शन अफ सर्टेन राइट रिगार्डिंग फ्रीडम आफ स्वेज अधार वाक्य सुतनता आदी विस्यक कुछ अधिकारों का सनच्छण विचारव अभ्यक्त की सुतनता पुरुष और महिलाओं को दोनों दिये गए है ना कि विवेद किया गया है ना कि पूरुष ही विचार वато अभ्यक्ती की सुतनता पाया है बल्कि महिलाओं को भी विचार और अभ्यक्ती की सुतनता मिली है आइटिकल 21 प्रोटेक्शन अफ लाइफ एन प्रस्थन लाइबिल्टी प्राडियों देहिक सुतंता का संचन किसी व्यक्ति को उसके प्राडिया देहिक सुतंता से विदिद्वारे इस्थापित प्रक्रिया के अनुशारी वंचित किया जाएगा अन्यत्था नहीं इसका मतलब है कि कोई भी जैसा कि हम देखते हैं कि पुरुष महिलाओं के उपर अत्याचार करता है या कोई भी व्यक्ति महिलाओं के उपर अत्याचार करते रहते हैं तो उन्हें भी क्या है प्राडियों देहिक सुतंता है उन्हें भी जीने का अधिकार है कोई भी विव्यक्ति महिलाओं के उपर अत्यचार नहीं कर सकता उन्हें भी दहिक सुतनता मिली है उनकी प्रेशनल लाइबिल्टी है उन्हें भी प्रोटेक्शन आफ लाइब मिला है आर्टिकल 21 के उन्षार भारत का समिधान दोरा अब हम आगे बढ़ते हैं आर्टिकल 15.1 क्लाजे तु प्रमोटेट हर्मोली एंड दे इस्पिरिट अफ इस्पिरिट अफ कॉमन ब्रदर होड इमांगे इस्ट अल्द पीपल अफ इंडिया टॉंस्टिंडिंग रिलिजियस लिंगिस्टिक अड रिलिजियन और सिक्विनिशल डाइवर्सिटीज डाइवर्सिटीज टू रिनुएंस पॉल्टीज डिरोग्रेटिक टू दू डिग्निटी आफ उमें अर्थात भारत के सभी लोगों में समरस्ता और समान भात्रित्य की भावना का निर्मार करें जो धर्म भासा और प्रदेश या वर पर आधारित सभी भेदवाओं से परे हो ऐसी प्रताओं को त्याग करें जो इस्तिरियों के समान के विर्द्ध हैं अर्थात इसमें दिया गया है कि ऐसी प्रताओं का हमें त्याग करना चाहिए जिसमें हमें इस्तिरियों का समान के विर्द्ध हैं अर्थात जैसा हो गया एक सती प्रता और ऐसे बाल विवा भी हो गया तो इन समय क्या होता है इस्तिरियों के सम्मान के विरुद्धी ये सब प्रताएं हैं तो हमारे सम्मिधान के अनुच्छेंद 51 का कामी ये सब दिया गया है कि ऐसी प्रताओं का हमें त्याग करना चाहिए जो इस्तिरियों के शम्मान के विर्द हो अब हम आगे बढ़ने वाले हैं आगे भारत सरकार दोरा ऐसे समान ने कानुन जो महिलाओं को प्रोटेट संड़च्छर देती हैं उन्हें महिलाओं को आगे बढ़ाती हैं फर्स्ट है विधवा पुनरविवा अधिनियम 1856 इसमें क्या हैं कि पहले होता था कि विधवा एक बार जो इस्तिरी हो गई वीडियो हो गई तो उनका दुबारा विवा नहीं होता था इस अधिनियम में विधवा पुनरविवा अधिनियम 1856 में जो महिला एक बार विधवा वीडियो हो जाती थी उन्हें दुबारा साधी करने का मौका है वो अपने इच्छनुसा साधी कर सकती हैं साधा अधिनियम या बाल विवा इस अधिनियम में पहले जो प्रताय थी कि बाल विवा हो थे 18 वर्स या 14 वर्स की जो लड़कियां थी इस्तिरियां थी उनका विवा हो जाता था बाल जब मतब बच्च के उमर के थे तब ही इनका विवा हो जाता थो तो इसी रोकने के लि आगे बात करते हैं हिंदु विवा अधिनियम 1955 बनाएगा विशेस विवा अधिनियम दहेज प्रतिसेद अधिनियम 1961 भारती तलाग अधिनियम 2017 ये भी एक महिला को प्रोटेट करती है जब मुस्लिम पती या पतनी किसी को किसी एको तलाग दे देते हैं तो उनका विवाएक जीवन अस्तबेस हो जाता था तो इसे रोकने के लिए भारती तलाग अधिनियम 2017 गरेलो हिंसा अधिनियम 2005 महिलाओं के यहन यौन उत्परियन रोक थाम 2005 इन सब समान कानून के जरिये से महिलाएं सरच्छण मिलता है और उन्हें बहुत ही सुरच्छा महसूस होता है तो महिलाएं अपने अधिकार और समान कानूनों को बारे में जाने और महिलाएं आगे बढ़ें महिलाओं को आगे बढ़ाने के लिए सरकार अलग अलग तरह से इसकीम लाती रहती है योजनाय लाती रहती है कि महिलाएं आगे बढ़ें उन्हें शमान रूप से देखा जाएं सम्मान के नजरिये से देखा जाएं और उचाही तक महिलाएं पहुचें कि जैसे पुरुष चल रहे हैं हर एक सेवा छेतर में उसी तरह महिलाएं भी अपना योगदान दें पुरुष्ट और मैलाएं कंधे से कंधे मिला कर चले तो आज की वीडियो यहीं पर समावत होता है अगर इस टॉपिक पर किसी को कोई भी समस्या हो रही है तो आप कमेंड बॉक्स में अपने समस्याओं का समधान पा सकते हैं धन्यवाद देश्टों डिजेदर जय हिन जय भारत